नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज मैं आपको अम्लपित्त यानी कि हाइपर acidity की समस्या से राहत पाने के लिए एक बहुत ही प्रभावशाली घरेलू नुस्खों के बारे में बताने वाली हूँ। जब गलत खान पान और अपच के कारण पेट में पित्त के विकृत होने पर अम्ल की अधिकता हो जाती है तो उसे अम्लपित्त कहते हैं। दोस्तों, यही अम्लपित्त हाइपर acidity भी कहलाता है। इसके बहुत सारे कारण होते हैं, जैसे कि अत्यधिक गर्म, तीखा, मसालेदार भोजन करना, अत्यधिक खट्टी चीज़ों का सेवन करना या फिर देर से पचने वाले खाद्य पदार्थों का सेवन, नशीले पदार्थों का सेवन करना, इन सभी चीज़ों से हाइपर acidity की समस्या पैदा हो जाती है। इसके अलावा भोजन को पचने के लिए पर्याप्त समय ना देना और अपच के बावजूद खाते रहना आपकी इस समस्या को भी बढ़ा सकता है। इसके बहुत सारे लक्षण होते हैं, जैसे कि भोजन का पाचन नहीं हो पाता है, बगैर किसी मेहनत के ज़्यादा थकावट होने लग जाती है, कड़वी या फिर खट्टी डकारें आने लग जाती हैं, शरीर में भारीपन होने लगता है। कभी-कभी तो इसके कारण हृदय के आसपास या फिर पेट में जलन सी भी महसूस होने लग जाती है या फिर कभी-कभी इसके कारण उल्टी भी हो जाती है। इसके अलावा मुंह से खट्टा पानी आना, सर दर्द, आँखों में जलन, जीभ का लाल होना जैसे लक्षण भी हाइपर acidity में सामने आते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपके लिए इस समस्या से राहत पाने के लिए एक बहुत ही बेहतरीन घरेलू नुस्खा लाई हूँ। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, इस नुस्खे के लिए सूखा पिसा हुआ आंवला एक चम्मच रात को चौथाई कप पानी में भिगोकर रख दीजिए और फिर सुबह इसमें आधा चम्मच पिसी हुई सौंठ, चौथाई चम्मच कच्चा पिसा हुआ जीरा मिलाकर एक कप गर्म दूध में घोल लीजिए। फिर इसमें स्वाद के अनुसार मिश्री पीस कर मिला लीजिए और फिर इसका सेवन कीजिए। दोस्तों, कंटिन्यूअसली इसका सेवन करने से आपको अम्ल पित्त में बहुत ही लाभ मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों, चौथाई कप कच्चे आंवले के रस में इतना ही शहद मिलाकर शाम को पीने से भी अम्ल पित्त में लाभ मिलता है। तो आप इसे ज़रूर से ज़रूर करके देखिएगा। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।